हे गाइस, तो कैसे आप सब? आपका स्वागत है एक और बेस्ट और न्यू वीडियो में। अब Rottweiler काफ़ी लोगों की पसंदीदा डॉग ब्रीड है, लेकिन वो काफ़ी मेन चीज़ भूल जाते हैं कि जब डॉग ब्रीड को एडॉप्ट कर लेते हैं तो उनका diet plan बना लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। काफ़ी सारे लोग बिना diet plan के या फिर उन्हें पता ही नहीं होता कि उनको खाने में क्या देना चाहिए और क्या नहीं। तो फिकर नॉट, आज की वीडियो आपके लिए ही है। Rottweiler का ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक का मैं diet plan बताऊंगा, क्या गलतियां करते हो, नहीं करनी चाहिए और क्या क्या करना चाहिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने मिलेगा। सिर्फ आपको इस वीडियो को एक लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और इस वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिए जिनके पास डॉग ब्रीड है, ताकि उनको भी पता चले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब आपको मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि अगर आप Rottweiler लाने की सोच रहे हो तो उसे एक या डेढ़ महीने बाद ही एडॉप्ट करें। अब आप पूछोगे कि ऐसा क्यों? क्योंकि इस मंथ के दौरान डॉग ब्रीड को उसकी मदर का मिल्क मिलना काफ़ी ज़रूरी है। काफ़ी सारे लोग ये मिस्टेक कर देते हैं कि अपने जो Rottweiler पप्पी को है वो एक मंथ से पहले ही एडॉप्ट कर लेते हैं, तो इनके कारण जो है उसको उसकी मदर का मिल्क नहीं मिल पाता, जो कि आगे चल के उसको काफ़ी प्रॉब्लम दे सकता है, क्योंकि उसकी मदर मिल्क से उसको काफ़ी सारे जो न्यूट्रिशंस, विटामिन, प्रोटीन जो सब मिलने चाहिए बचपन में वो मिलते हैं, और नहीं मिले तो आगे चल के इसको जल्दी से बीमारी हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है, डिजीज़ेस हो सकती है, तो ये सारी प्रॉब्लम कॉज हो सकती है। इसलिए ला रहे हो तो एक डेढ़ महीने बाद ही आपको उसे एडॉप्ट करना है। और हाँ, कई बार ऐसा हो जाता है कि डॉग ब्रीड की जो है मदर मिल नहीं रही होती है, जो पप्पी अकेला होता है या फिर आपको अकेला मिल जाता है, तो उस मामले में तो आप उसे मदर मिल्क प्रोवाइड नहीं कर पाओगे, तो उस चक्कर में आपको उसको मिल्क रिप्लेसर आता है वो देना है। याद रहे मिल्क जो रिप्लेसर आते हैं वो अलग-अलग कंपनीज़ के आते हैं, अलग-अलग टाइम पे देना होता है और उसका जो अलग शेड्यूल होता है। तो इसलिए इस बारे में आपको एक बार वेट से ज़रूर से कंफर्म कर लेना चाहिए कि मैं कब दूँ, कैसे दूँ, कितना दूँ। तो इस बारे में अपने वेट से पूछ सकते हो आप। अब चलो ये हो गया एक मंथ तक। अब काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि चलो एक मंथ तो हो गया, अब मैंने अडॉप्ट कर लिया, अब क्या, अब दे सकता हूँ मैं खाने को इसे कुछ भी? लेकिन नहीं, काफ़ी लोग काफ़ी गलतियाँ कर देते हैं कि जो है एग दे दिया, नॉनवेज दे दिया, कुछ भी फूड उसे दे दिया खाने को। तो ऐसा नहीं है, आप उसे कोई भी हार्ड फूड फीड नहीं कर सकते। आपको लगेगा कि अब बड़ा हो गया, लेकिन नहीं, जब वो डॉग ब्रीड एक महीने के बाद आपको कोई भी हार्ड फूड नहीं देना, मैं बार बार बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी सारे लोग ये मिस्टेक कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि चलो हार्ड फूड नहीं दे रहा तो चलो मिल्क दे देता हूँ मैं, तो नहीं, मिल्क भी आपको आपके डॉग ब्रीड को देना नहीं है। मिल्क के कारण आपके डॉग ब्रीड को काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, लूज़ मोशन हो सकता है, डाइजेशन प्रॉब्लम आ सकती है, पप्पी को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। तो आपको मिल्क भी आपको उसे नहीं देना है। अब आप सोच रहे होंगे कि हार्ड फूड नहीं देना है, मिल्क नहीं देना है, तो हमें देना क्या चाहिए? तो आपको उसको जब एक महीने के बाद एडॉप्ट कर लो, उसे सेरेलैक देना है। अब सेरेलैक कहीं पे भी जो भी मेडिकल शॉप होगी वहाँ पे आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। अलग-अलग होते हैं, आप कोई भी फ्लेवर का सिलेक्ट कर सकते हो।
याद रहे आपको इसे देना कैसे है। देना इस तरह से है कि आपके डॉग ब्रीड का जो टमी है वो फुल रहे, यानी ना ज़्यादा ना कम। आपके डॉग ब्रीड का जो खाना है उसका, उसको फुल मतलब स्टमक फुल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि भूखा रह गया, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा फीड कर दिया। आप चाहे तो तीन टाइम दे सकते हो, सुबह दोपहर या शाम, या तो चार टाइम भी दे सकते हो। बस इस तरह से दे ताकि उसकी भूख हो जाए। अब काफ़ी सारे लोग को ये डाउट होता है कि अब हमारे पप्पी को अलग अलग सप्लीमेंट्स की ज़रूरत है क्या? तो कुछ डॉग ब्रीड को होती है, कुछ को नहीं होती। ये टोटली डिपेंड होता है कि आपका पप्पी कितना हेल्दी है या नहीं है। कुछ डॉग ब्रीड वीक होते हैं इसलिए उनको विटामिन की ज़रूरत होती है, नहीं होता इसलिए कुछ लोग नहीं देते। मिल्क रिप्लेसर कंटिन्यू रखना है या नहीं, तो ये दो बार मामले में आपको वेट को बताना होगा, क्योंकि वो आपके डॉग ब्रीड को वेट की हेल्थ देखेंगे, वेट देखेंगे, उसके बाद ही बता सकते कि उसको मिल जो विटामिन की ज़रूरत है कि नहीं, सप्लीमेंट्स की ज़रूरत है कि नहीं। तो इसलिए आप एक बार इस मामले में वेट से ज़रूर से पूछ लें। अब आप बोलोगे सेरेलैक देना कैसे है? सेरेलैक देना काफ़ी इजी होता है, इसके लिए कोई भी आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। सिर्फ थोड़ा सा पानी जो है बाउल में गर्म कर लेना है, उसमें सेरेलैक ऐड करना है और थोड़ा सा ठंडे होने के बाद अपने डॉग ब्रीड को फीड कर देना है। देख लेना है, आपको चेक कर लेना है कि ज़्यादा गर्म ना हो, उसकी जो है टंग जले ना, आप उंगली डाल के चेक कर सकते हैं। और आप, आप अगर स्टिल कंफ्यूज हो, आपको प्रॉपरली नहीं पता, तो जब आप विटामिन्स का वेट को पूछने जाओ तब पूछ सकते हो कि मैं सेरेलैक कैसे दूँ, एक बार डेमो आप दे दीजिए। और मैंने जो बताया वो राइट वे है, रॉन्ग वे नहीं है, प्रॉपरली जो है राइट वे है। लेकिन मैं पूछने इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप कंफर्म रहो, आपको सेटिस्फैक्शन रहे कि मेरे पप्पी जो खा रहा है, जो मैं दे रहा हूँ, वो उसके लिए सेफ़ है और वो अच्छा ही रहने वाला है, हेल्दी रहने वाला है। अब ये हो गई ढाई मंथ तक। अब ढाई मंथ तक आपने ये दे दिया। अब ढाई से लेके चार महीने तक आपको उसे क्या देना है, तो जैसे ही इस एज में डॉग ब्रीड आ जाता है तो जो पप्पी स्टार्टअप फूड होता है वो आप चालू कर सकते हो देना। और ऐसा नहीं कि ये कोई भी ले लिया, कोई भी कैसा भी ले लिया, थोड़ा सा अच्छे ब्रांड का ले, जिससे कि उसको जो चाहिए होता है इस एज में उनको न्यूट्रिशंस, विटामिन्स की सख्त ज़रूरत होती है, जो कि धीरे धीरे इस स्टार्टर फूड से मिलते रहते हैं। तो इसलिए आप एक अच्छा चुनेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और साथ साथ आप इस एज में उसको कर्ड या फिर बटर मिल्क यानी दही और छाछ, ये दोनों ही दे सकते हो। इसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है कि दोनों को आपको रेगुलरली फीड नहीं करना है, आप दो दिन के गैप में दे सकते हो, थोड़ा सी अमाउंट में फीड करना है। अब ये कर्ड और छाछ क्या करेंगे, ये दोनों ही आपकी डॉग ब्रीड के लिए काफ़ी अच्छे सोर्स होते हैं विटामिन्स के, जो कि उनको मिलेंगे अगर आप उसे दोगे तो। याद रहे अचानक से खाना चेंज ना करें, अचानक से देना स्टार्ट नहीं करना है। जो स्टार्टर फूड है वो भी अचानक चेंज ना करें, क्योंकि पप्पी को अचानक फूड अगर चेंज करोगे तो खाना छोड़ सकता है। कभी-कभी जो है स्टार्टर फूड लोगे वो भी नहीं खाएगा या फिर दही छोड़ देगा। इसलिए धीरे-धीरे आपको चेंज करना है और आपको जो है छाछ और कर्ड जो है वो गैप में देना है।
अब बात करते हैं फोर से लेके सिक्स मंथ तक आपको आपके डॉग ब्रीड को क्या देना चाहिए। तो जैसे इस एज में आ जाता है आपका डॉग ब्रीड तो आप उसको जो है राइस देना स्टार्ट कर सकते हो। राइस उसके लिए काफ़ी अच्छे रहते हैं, कार्ब्स उसको जो है इससे मिलते हैं, काफ़ी सारे अलग अलग सोर्सेस होते हैं इसमें जो आपके डॉग ब्रीड को मिलते हैं। साथ साथ आप उसको इस एज में रोटी देना भी स्टार्ट कर सकते हो थोड़ी थोड़ी। रोटी आपको ज़्यादा अमाउंट में नहीं देना है, ना ही राइस, उसे भी थोड़े थोड़े अमाउंट में जो है बदलना चालू करना है, क्योंकि अचानक करोगे तो खाएगा नहीं। अब diet plan पे तो काफ़ी लोग ध्यान दे रहे हैं, लेकिन काफ़ी लोग भूल जाते हैं कि जैसे पपी एडॉप्ट कर लो उसके बाद उसको जो है वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग करानी पड़ती है। काफ़ी लोग ये इसको सीरियस ही नहीं लेते और कराते ही हैं। तो अगर आप उसकी वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग नहीं कराते हो तो काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है उसकी। 90 परसेंट ऑफ जो है लाइफ सेव है डॉग ब्रीड की, वो जो है डिवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन से हो जाती है। तो ज़रूर से आपके अपने डॉग ब्रीड की वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग कराएं। वैक्सीनेशन से जो अगर किसी को बाइट करेगा तो उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप बता सकते हो। साथ साथ उसको भी, उसके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। डिवॉर्मिंग से उसके पेट में कीड़े नहीं होंगे, तो जो भी आप खिला रहे हो वो जो है आपके डॉग ब्रीड को लगेगा, ना कि वो कीड़े खा जाएंगे। अगर वह डिवॉर्मिंग नहीं करा तो उसके पेट में कीड़े हो सकते हैं, इसलिए डिवॉर्मिंग भी टाइम टू टाइम कराइए। इन दोनों का खर्चा भी आपको ज़्यादा नहीं होगा। साथ साथ याद रख रहे Rottweiler को संभालना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इन डॉग ब्रीड को बचपन से ही आपको ट्रेनिंग भी चालू कर देनी है धीरे धीरे। साथ साथ इनको वॉक पे भी ले जाए जिससे कि ये हेल्दी बने रहे। सिर्फ खिलाना ज़रूरी नहीं होता, इनकी हेल्थ मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरी। इसलिए दिन में एक बार ज़रूर से इनको वॉक वॉकिंग पे ले जाए। जब ये छोटे होते हैं तब तो चलेगा, पाँच पंद्रह मिनट ले गए, लेकिन बड़ा हो जाए तो थोड़ा टाइम पीरियड बढ़ाना होगा। वॉकिंग और एक्सरसाइज काफ़ी ज़रूरी होती है आपके पपी के लिए। अगर हो सके तो आप अपने डॉग ब्रीड को ज़्यादा से ज़्यादा वॉकिंग करा सकते हैं। साथ साथ ये डॉग ब्रीड को आपके साथ टाइम स्पेंड करना, आपके साथ खेलना कूदना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है, इसलिए इन डॉग ब्रीड को आप अकेला नहीं छोड़ सकते। गार्डिंग की स्किल्स इनमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। थोड़ा सा एग्रेसिव बिहेवियर देखने को मिल सकता है, तो वो सब आप अगर बचपन से ट्रेन करो, सोशलाइज करो तो वो हट जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। diet plan मैंने बताया जीरो से लेकर सिक्स मंथ तक आपको ये सब दे सकते हो और आपका पपी को हेल्दी बनाए रख सकते हो। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।